Hello students, welcome to Unlock GS Academy. चलिए स्टार्ट करते हैं अक्टूबर मंथ का थर्टीन सेशन, जिसमें हम newspaper के एग्जाम ओरिएंटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के थ्रू कवर करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आज हम कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं। प्रीवियस 71 टॉपिक हम प्रीवियस 12 सेशन में कवर करा चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट के बारे में, देन जानेंगे नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के बारे में, इसरो का एक नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल क्या है उसके बारे में देखेंगे, चर्चा करेंगे स्लॉथ बियर के बारे में, एक initiative the just energy transition partnership क्या है उसके बारे में देखेंगे। अभी एक हाल ही में एक report logistic ease across different states यानी कि लीड्स सर्वे रिपोर्ट रिलीज की गई है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First question, first question world economic outlook से संबंधित है। इसमें आपसे ये पूछा गया है कि ये अभी हाल ही में न्यूज में रही, ये किस इंस्टीट्यूट के द्वारा रिलीज की जाती है। इसके रिगार्डिंग आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। फर्स्ट में है United Nation Conference on Trade and Development यानी कि अंकटाड, सेकंड में है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि आईएमएफ, सी में वर्ल्ड बैंक एंड डी में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि डब्ल्यूईएफ। तो इसमें आपको करेक्ट ऑप्शन फाइंड आउट करना है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। ये रिलीज की जाती है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। चलिए चर्चा करते हैं इसके बारे में। इसको जो पब्लिश किया जाता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा पब्लिश किया जाता है। अगर हम इसकी की फाइंडिंग की बात करें तो India second fastest growing economy होगा 2022 के लिए सऊदी अरब के बाद, और जो 2023 के लिए इसने प्रोजेक्ट किया है कि ये इंडिया फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी होगा। साथ ही साथ इसने आकलन किया है कि जो इंडिया की जीडीपी ग्रोथ है वह काफ़ी अच्छी है और इन्फ्लेशन यहाँ पर काफ़ी हाई नहीं है। लेकिन फिर भी इसने इंडियन इकोनॉमी के लिए कुछ थ्रेट्स बताए हैं, कुछ खतरे बताए हैं, जैसे कि क्रूड ऑयल का प्राइस हाई होना, फर्टिलाइजर का प्राइस हाई होना जो डोमेस्टिक महंगाई को बढ़ा सकता है। इसके अलावा यदि वैश्विक मंदी आती है तो ये एक्सपोर्ट को प्रभावित करेगा, जिसके कारण से जो उसकी घरेलू ग्रोथ है वह भी प्रभावित होगी। इसके अलावा जो ट्रेड डेफिसिट है, डॉलर का स्ट्रांग होना और रुपीस का डेप्रिसिएट होना रुपी के एक्सचेंज रेट पर प्रभाव डाल सकता है, जिससे भारत का व्यापार घाटा बढ़ सकता है। तो ये इसने थ्रेट्स बताए हैं इंडियन इकोनॉमी के लिए। अगर हम बात करें आईएमएफ की, तो ये वर्ल्ड बैंक के साथ स्थापित हुआ था after the second world war for reconstruction of war ravaged country, यानी कि जो बार जो युद्ध प्रभावित जो कंट्री थी उनके रिकंस्ट्रक्शन के लिए। और ये ब्रिटन वुड्स समझौते के द्वारा इनको स्टैब्लिश किया गया था 1945 में। जो इसकी जो मेंबरशिप है वह उसमें 189 कंट्री शामिल हैं और भारत इस भारत ने इसको ज्वाइन किया था 27 दिसंबर 1945 को। यदि आईएमएफ के प्राइमरी अगर पर्पस की बात करें तो ये जो इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम है उसमें स्टेबिलिटी इंश्योर करने का काम करता है और इसके द्वारा कई और रिपोर्ट्स भी निकाली जाती हैं, जैसे कि ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, साथ ही साथ वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, जिसके बारे में अभी हमने चर्चा की। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट से। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Next question national human right commission से संबंधित है, जिसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, ये स्टेब्लिश हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में as a independent statutory body के रूप में, यानी कि वैधानिक निकाय के रूप में, किस एक्ट के अंतर्गत? Protection of human rights act 1993 के अंतर्गत। सेकेंड स्टेटमेंट में कहा गया है कि chief justice of the supreme court और द जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हैं, वह इसके चेयरपर्सन हो सकते हैं एनएचआरसी के। थर्ड स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो सेक्रेटरी जनरल हैं एक्सरसाइज कर सकते हैं सभी एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर्स को जो कि चेयरपर्सन के कंट्रोल में होती हैं, लेकिन किसको छोड़कर? जुडिशियली फंक्शन को छोड़कर। तो इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट में बात की गई है कि इसको एक वैधानिक निकाय के रूप में उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया था under the protection of human rights act 1993 के अंतर्गत, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकेंड स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो chief justice of the supreme court है और जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट है, इसके चेयरपर्सन होने के लिए अर्हता रखते हैं, तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। जो सेक्रेटरी जनरल है एक्सरसाइज करता है जो कि चेयरपर्सन के कंट्रोल में जो भी पावर होती है उसके अंतर्गत जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर है जुडिशरी फंक्शंस को छोड़कर, तो वह एक्सरसाइज करता है, तो ये भी इसके अंतर्गत करेक्ट ऑप्शन है। तो इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा D, all of the above. चलिए जान लेते हैं ये अभी चर्चा में क्यों रहा। अभी हाल ही में इसका तीसवां फाउंडेशन डे को सेलिब्रेट किया गया, जिसमें जो उपराष्ट्रपति ने इस बात पर जोर दिया कि जो ह्यूमन राइट्स हैं वह एक सर्वोत्कृष्ट माध्यम है डेमोक्रेसी को आगे बढ़ाने के लिए, और हर एक व्यक्ति को, हर एक सिटीजन का यह कर्तव्य है कि वह उसको प्रोटेक्ट करें, साथ ही साथ उसको आगे बढ़ाने का प्रयास करें। अगर हम मानवाधिकार की बात करें तो एक नैतिक सिद्धांत है जो कि उसको व्यक्ति को मानव होने के कारण उसको प्राप्त होते हैं। अगर हम बात करें कि इसकी और किस में बात की गई है, जो हमारी जो फंडामेंटल ड्यूटी है उसमें 51 ए और जी के अंतर्गत ये कहा गया है कि हर एक जो नागरिक का कर्तव्य होगा कि वह अपने नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करे, साथ ही साथ जो लिविंग क्रिएचर्स हैं, जो जीव हैं, उनके लिए करुणा का भाव रखे, उनके लिए कंपेशन का भाव रखे। और जो protection of human rights act है उन्नीस सौ तिरानवे, जो कि उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में इसको अमेंड किया गया था, इस एक्ट के अंतर्गत नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का गठन किया गया है यूनियन लेवल पर, साथ ही साथ स्टेट के लेवल पर भी। इसके अलावा universal declaration of human rights की अगर हम बात करें तो ये एक इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट है जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा एडॉप्ट किया गया था। साथ ही साथ ये जो डॉक्यूमेंट है सभी राष्ट्रों के जो कि इसके मेंबर हैं उनके सभी के राइट्स को इसमें समाहित करता है। अगर हम बात करें ह्यूमन राइट कमीशन की, सॉरी ह्यूमन राइट्स डे की, तो ये सेलिब्रेट किया जाता है 10 दिसंबर को अराउंड द वर्ल्ड. साथ ही साथ अभी freedom in the world report जो रिलीज हुई थी, अगर उसमें इंडिया के स्टेटस की बात करें तो वह फ्री से पार्शली फ्री हुआ है, मतलब उसकी जो पोजीशन है वो डिग्रेड हुई है। अगर ह्यूमन राइट काउंसिल की बात करें तो ये इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है यूनाइटेड नेशन के अंतर्गत, जो कि रेस्पॉन्सिबल है कि वह जो ह्यूमन राइट्स से संबंधित जो प्रोविजंस हैं उनको प्रमोट करे और उनको संरक्षण प्रदान करे। एमनेस्टी अगर इंटरनेशनल की अगर हम बात करें तो ये एक international organisation है एनजीओ के रूप में, जो कि कैंपेन करता है किसके लिए, ह्यूमन राइट्स के लिए, उसके संरक्षण प्रदान करने के लिए ये कार्य करता है। अगर हम बात करें नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की तो उन्नीस सौ तिरानवे के अंतर्गत इसको एक वैधानिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया था, लेकिन अभी इसमें 2019 में कुछ संशोधन किए गए हैं, तो इसको हम डिफरेंस के थ्रू देख लेते हैं कि 1993 में क्या प्रोविजन थे और 2019 में उसमें क्या परिवर्तन किए गए हैं। तो अगर हम चेयरपर्सन की बात करें तो उन्नीस सौ तिरानवे के एक्ट के तहत ये प्रावधान था कि जो इसका जो चेयरपर्सन होगा वह chief justice of the supreme court ही हो सकता था। लेकिन अब क्या कर दिया गया है कि इसमें chief justice of the supreme court के साथ साथ जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट है वह भी एलिजिबल है चेयरपर्सन ऑफ द एनएचआरसी बनने के लिए। अगर हम अदर मेंबर्स की बात करें तो इसमें पहले जो 1993 के तहत थे वह टू मेंबर्स थे जो कि अपॉइंट किए जाते थे यदि उन्हें किसी तरीके का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है ह्यूमन राइट्स से संबंधित, तो उनको उस उनकी नॉलेज के आधार पर उनको इसमें अपॉइंट किया जाता था। लेकिन अब इसमें कितने मेंबर कर दिए गए हैं, थ्री मेंबर्स कर दिए गए हैं। और लेकिन इसमें यह भी कहा, कह दिया गया है कि एटलीस्ट एक जो पर्सन होना चाहिए वह वुमेन होना चाहिए। इसके अलावा इसमें एक्स ऑफिशियो मेंबर की बात की गई है। एक्स ऑफिशियो मेंबर वह होते हैं जो कि अपने पद के कारण उसके मेंबर होते हैं, जैसे कि chairperson of the national commission of the minority है, national commission for scheduled caste है, national commission for scheduled tribes है और नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है, वह इसके मेंबर होते हैं। लेकिन अब क्या कर दिया गया है, national commission for backward class और national commission for protection for child rights, साथ ही साथ chief commissioner of person with disability जो हैं वह भी इसके मेंबर बना दिए गए हैं। तो पहले ये चार मेंबर थे, तीन और मेंबर को इसका मेंबर बना दिया गया है और ऐड किए गए हैं वह बैकवर्ड क्लास के, national commission for backward class के, national commission for protection of child rights के और chief commissioner of person with disability के मेंबर्स को इसमें शामिल कर दिया गया है। अगर हम इनके टेन्योर की बात करें, टर्म की बात करें, तो चेयरपर्सन और मेंबर का जो टर्म होता था पहले वह फाइव ईयर और सेवेंटी ईयर्स होता था। जो भी इसमें पहले हो जाए वह इसके अंतर्गत ये उनकी टर्म्स होती थी। लेकिन अब जो उनका टेन्योर कर दिया गया है वह थ्री इयर्स और सेवेंटी ईयर्स कर दिया गया है। जो भी इसमें से पहले हो उसमें वह अपने पद को त्याग कर देंगे। इसके अलावा इसमें रीअपॉइंटमेंट यानी कि पुनर्नियुक्ति की बात की गई थी, जो चेयरपर्सन जो इसके अंतर्गत रीअपॉइंट हो सकते थे मेंबर्स एनएचआरसी के लिए कितनी साल तक के लिए, फाइव इयर्स तक के लिए। लेकिन अब जो जो बिल आया 2019 में, उसने ये फाइव ईयर की जो लिमिट है, जो मेंबर को पुनर्नियुक्त होने के लिए उस लिमिट को हटा दिया है।
इसके अलावा जो इसके अंतर्गत सेक्रेटरी जनरल होते हैं उसकी पावर की बात की गई है। जो एक्ट जो सेक्रेटरी जनरल है वो इस जो कमीशन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में काम करता है, लेकिन इसके में पहले कहा गया था कि वह सारी पावर एक्सरसाइज करेगा जो कि उसको डेलीगेट की गई हो, लेकिन अब इस बिल में क्या कर दिया गया है, उसको स्पेसिफाई कर दिया गया है कि वह सारी पावर एक्सरसाइज कर सकता है जो कि चेयरपर्सन के कंट्रोल में है, चाहे वह एडमिनिस्ट्रेटिव पावर हो या फाइनेंशियल पावर हो, लेकिन इसके अंतर्गत जुडिशियली फंक्शन शामिल नहीं है। तो ये हमने डिस्कस किया नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के बारे में। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पीएसएलवी और जीएसएलवी से संबंधित क्वेश्चन है। ये यूपीएससी में 2018 में इसको पूछा गया था। इसमें अगर हम फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो इसमें जो पीएसएलवी लॉन्च सैटेलाइट्स हैं वह मदद करते हैं अर्थ रिसोर्स मॉनिटर करने में, जबकि जो जीएसएलवी हैं वह डिजाइन किए जाते हैं कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स के लिए। इसके अलावा सेकंड स्टेटमेंट में यह कहा गया है कि जो पीएसएलवी के द्वारा जो सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं वह परमानेंटली फिक्स्ड होते हैं सेम पोजीशन की जो स्काई और जिसे अर्थ की पर्टिकुलर लोकेशन से देखा जा सकता है। थर्ड की अगर हम बात करें तो जीएसएलवी जो मैक थ्री है ये फोर स्टेज लॉन्च व्हीकल है विद द फर्स्ट और जो थर्ड स्टेज है वह उसकी सॉलिड रॉकेट मोटर्स के रूप में यूज की जाती है, जबकि सेकंड और फोर्थ स्टेज है वह उसकी लिक्विड रॉकेट इंजन्स के रूप में यूज की जाती है। तो इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट में बात की गई है कि जो पीएसएलवी है वह सैटेलाइट है useful for earth resource monitoring के लिए, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। और जो जीएसएलवी डिजाइन की जाती है फॉर लॉन्च कम्युनिकेशन सैटेलाइट के लिए, तो ये भी करेक्ट है। तो इसके लिए ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। लेकिन जो सेकंड स्टेटमेंट में बात की गई है कि जो पीएसएलवी के द्वारा सैटेलाइट लॉन्च की जाती है वह अर्थ में एक फिक्स्ड पोजीशन पर रहती है, तो ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये जियो स्टेशनरी सैटेलाइट की बात कर रहा है और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट पीएसएलवी के द्वारा नहीं लॉन्च किए जाते, ये जीएसएलवी के द्वारा लॉन्च किए जाते हैं। तो ये जो स्टेटमेंट हो जाएगा वह रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड स्टेटमेंट में जो बात की गई है कि जीएसएलवी मैक थ्री एक फोर स्टेज लॉन्च व्हीकल है, GSLV Mark three four stage vehicle नहीं है बल्कि थ्री स्टेज व्हीकल है, जिसमें नीचे आपका फर्स्ट स्टेज में सॉलिड, सेकंड स्टेज पर लिक्विड और जो थर्ड है वह क्रायोजेनिक स्टेज है। जबकि जो इसके अंतर्गत जो डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि इसके अंदर चार स्टेज हैं, solid, liquid, solid and then फिर लिक्विड, तो ये पीएसएलवी के बारे में डिस्क्रिप्शन है, ना कि जीएसएलवी मैक थ्री के बारे में। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वह ए वन ओनली। चलिए देख लेते हैं इसके बारे में। अभी जो ये चर्चा में रहा, इसरो ने एक next generation launch vehicle launch किया है। इसका जो उद्देश्य है कि जो पीएसएलवी है उसको रिप्लेस करके एक नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल्स को डेवलप करना। इसके जो अगर फीचर्स की हम बात करें तो इसमें थ्री स्टेज रहेंगे जो कि रीयूजेबल रहेगा हैवी लिफ्ट व्हीकल के लिए। इसके अलावा इसमें सेमी क्रायोजेनिक प्रपल्सन सिस्टम रहेगा फॉर बूस्टर स्टेज के लिए। इसके अलावा जो टेन टन्स पेलोड की कैपेबिलिटी होगी कि ये जियो ट्रांसफ़र ऑर्बिट ऑर्बिट में इसको स्थापित कर पाए। ये कॉस्ट एफिशिएंट होगा, साथ ही साथ सिंपल होगा, मजबूत होगा, साथ ही साथ इसकी बल्क में मैन्युफैक्चरिंग की जा सकेगी। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये रीयूजेबल हैवी लिफ्ट व्हीकल होगा जो कि थ्री स्टेज का होगा। साथ ही साथ इसमें क्रायोजेनिक नहीं बल्कि semi cryogenic propulsion for booster stage में इसको लगाया जाएगा। इसके अगर हम पोटेंशियल यूज की बात करें तो लॉन्च कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स लॉन्च करने में, साथ ही साथ डीप स्पेस मिशन है उसको लॉन्च करने में, और जो फ्यूचर ह्यूमन स्पेस फ्लाइट अगर जाना मतलब भेजना चाहते हैं या कार्गो मिशन भेजना चाहते हैं तो उसके लिए ये यूजफुल होगा। साथ ही साथ एक बिजनेस मॉडल इसके अंतर्गत तैयार किया जाएगा जिससे जो जो नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल है इसको एक कॉमर्शियल रूप में इसको बेहतर तरीके से यूज किया जा सकेगा। अगर हम बात कर लें तो जो पी एस एल वी जिस जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किया, जो पी एस एल वी है ये थर्ड जनरेशन लॉन्च व्हीकल है इंडिया का, जो कि 1994 में इसको लॉन्च किया गया था। और जो फर्स्ट इंडियन जो लॉन्च व्हीकल है जो कि एक लिक्विड है लिक्विड स्टेज से। इसकी जो अगर सर्विसेज की बात करें तो ये लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए यूज किया जाता है। पर्टिकुलरली जो इंडियन की इंडिया की जो रिमोट सेंसिंग सीरीज है वह इसके द्वारा ही लॉन्च की गई है। और साथ ही साथ इसकी जो कैपेबिलिटी है वह 1750 किलोग्राम का payload sun synchronous polar orbit में जो कि 600 किलोमीटर तक है उसमें लॉन्च किया जा सकता है। इसके अलावा जो जियो स्टेशनरी स्पेस लॉन्च व्हीकल है जी एस एल वी है, वह डिज़ाइन किया गया है जो इंडिया की जो नेशनल सैटेलाइट सिस्टम है यानी कि इनसेट है उसके लिए इसको डिलीवर करने के लिए इसको डिज़ाइन किया गया था। और जो कि जो सीरीज है मल्टीपर्पज़ जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स की, जो कि इसरो के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था फॉर टेलीकम्युनिकेशन पर्पज़ के लिए, ब्रॉडकास्टिंग के लिए, साथ ही साथ मीट्रोलॉजी के लिए। और ये प्लेस करता है जो सैटेलाइट को high elliptical geosynchronous transfer orbit में। और इस ट्रांसफर ऑर्बिट में क्या होता है कि जो ये परमानेंटली फिक्स दिखाई देता है सेम पोजीशन पे इन स्काई में। तो इस जो ऑर्बिट में होते हैं उसकी जो पोजीशन होती है वह परमानेंटली फिक्स्ड होती है। अगर हम उसको स्काई में देखेंगे तो वो ऑलवेज फिक्स्ड पोजीशन पर ही हमें दिखेगा। अगर हम बात करें G S L V Mark three की तो इसमें तीन स्टेजेस हैं, जिसमें आपकी फर्स्ट स्टेज पर सॉलिड है, सेकंड स्टेज पर लिक्विड है, और जो थर्ड स्टेज है जो कि बूस्टर स्टेज है वह उस पर क्रायोजेनिक फ्यूल को इसमें यूज किया जाता है। और ये फोर्थ जनरेशन लॉन्च व्हीकल है जिसके अंतर्गत ये कैपेबल है कि चार से पाँच टन की सैटेलाइट्स को जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में स्थापित कर सके। इसके अलावा हम इसरो के कुछ अदर इनिशिएटिव के बारे में भी देख लेते हैं जो अभी चर्चा में रहे। जो इसरो ने अभी प्रपोज किया है कि जो एक डेडिकेटेड सैटेलाइट फॉर किसके लिए सपोर्ट करने के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, भारत कृषि सैटेलाइट प्रोग्राम के अंतर्गत। इसके अलावा एक अर्थ ऑब्जर्वेशन काउंसिल भी बनाने का इन्होंने प्रपोज किया है। इसके अलावा जो इसके अंतर्गत जो भारत कृषि सैटेलाइट प्रोग्राम के अंतर्गत दो सैटेलाइट भेजी जाएंगी जो कि पर्याप्त कवरेज कर सकेगा एग्रीकल्चर एरिया का। अगर हम आज की बात करें तो कौन-कौन सी एग्रीकल्चर सैटेलाइट्स हैं, रिसोर्स सेट जो कि क्रॉप प्रोडक्शन फोरकास्ट करता है, कार्टोसेट है जो कि जो टोपोग्राफी है एग्रीकल्चर फील्ड की वह उसकी मैपिंग करने का काम करता है, साथ ही साथ वेदर फोरकास्टिंग के लिए रीसेट का हम अभी यूज करते हैं। इसके अलावा इन्होंने प्रपोज किया है अर्थ ऑब्जर्वेशन काउंसिल को भी बनाने का, जो कि अभी करंट में जो डेफिशिएंसी है कि जो ऑब्जर्वेशन की अनियमितताएं हैं, साथ ही साथ जो हमारे जो रिमोट सेंसिंग जो डेटा है उसको ठीक तरीके से हम पूरी तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पाते, साथ ही साथ उसका कम उसकी डेटा प्रोसेसिंग कर पाते हैं, तो उसकी चीज़ों को एड्रेस करने के लिए, उस डेफिशिएंसीज को एड्रेस करने के लिए अर्थ ऑब्जर्वेशन काउंसिल का गठन किया जाएगा। इसके बाद एक रिपोर्ट भी रिलीज की गई है developing the space ecosystem in India, जो कि फोकस कर रहा है इंक्लूसिव ग्रोथ। तो इसमें जो रिपोर्ट का नाम है the space ecosystem in India focusing on inclusive growth, ये जो रिपोर्ट है वह रिलीज की गई है इंडियन स्पेस एजेंसी और साथ ही साथ जो अर्नेस्ट एंड यंग है उसके साथ मिलकर ये स्पेस इकोसिस्टम के लिए इंडिया में उसके लिए ये रिपोर्ट रिलीज की गई है। ये कवर करता है पूरे स्पेस इकोनॉमी के आउटलुक को, साथ ही साथ ये एक पोटेंशियल बताता है कि कैसे सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया जा सकता है with the help of the space programme. अगर हम इसकी की फाइंडिंग्स की अगर बात कर लें तो इंडियन स्पेस जो इकोनॉमी है वह 13 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगी 2025 तक। 2014 से अगर 19 की बात करें तो इसरो ने जनरेट किए लगभग एक सौ सड़सठ दशमलव पाँच million US dollar by the launch 26 countries के सैटेलाइट्स को स्पेस में लॉन्च करके। साथ ही साथ इंडिया का जो स्पेस सेक्टर है अकाउंट करता है 2% of the global space economy, जिसमें ये लक्ष्य रखा गया है कि ये प्राइवेट सेक्टर का अगर पार्टिसिपेशन होगा तो ये टच कर सकता है 8% of global space economy. अगर हम बात करें कि प्राइवेट सेक्टर के पार्टिसिपेशन के लिए क्या स्टेप्स लिए गए हैं प्राइवेट सेक्टर को स्पेस सेक्टर में लाने के लिए, तो India national space promotion and authorisation centre का गठन किया गया है, इन स्पेस का गठन किया गया है। साथ ही साथ जो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का जो गठन किया गया है उसकी एक्टिविटी जो कि पहले सप्लाई ड्रिवन मॉडल था अब उसको डिमांड ड्रिवन मॉडल के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया है। इसके अलावा भारत अभी वर्क कर रहा है कि न्यू इंडिया स्पेस पॉलिसी को बनाया जाए जो कि प्रमोट करेगा ease of doing business in space sector को। साथ ही साथ इंडियन स्पेस एसोसिएशन का भी गठन किया गया था 2021 में। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल के बारे में। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ये क्वेश्चन स्लॉथ बियर से संबंधित है, जिसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो वर्ल्ड का first world sloth bear day है, ये ऑब्जर्व किया गया 2022 12 अक्टूबर को फॉर जनरेट अवेयरनेस और कंजर्वेशन एफर्ट को स्ट्रेंथन करने के लिए। सेकंड स्टेटमेंट में कहा गया है कि ये यूनिक बियर स्पीसीज है जो कि एंडेमिक है इंडिया में। थर्ड स्टेटमेंट में कहा गया है कि इसका जो आयुशियन स्टेटस है स्लॉथ बियर का वह इंडेंजर्ड है। तो इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसमें जो first world sloth bear day observe किया गया 12 अक्टूबर 2022 को फॉर जनरेट अवेयरनेस एंड जो कंजर्वेशन एफर्ट है उसको मजबूत करने के लिए, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकेंड स्टेटमेंट में जो कहा गया है कि ये यूनिक बियर स्पीसीज एंडेमिक है इंडिया की, तो ये केवल इंडिया में नहीं बल्कि इंडिया सब कॉन्टिनेंट में ये पाई जाती है, साथ ही साथ नेपाल और श्रीलंका में भी ये देखने को मिलती है। इसके बाद अगर इसके आईयूसीएन की स्टेटस की अगर हम बात करें तो ये इंडेंजर्ड नहीं बल्कि वल्नरेबल है। तो इसका जो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा ए वन ओनली। चलिए देख लेते हैं इसके बारे में। The first world sloth bear day observe किया गया 12 अक्टूबर 2022 को फॉर अवेयरनेस फैलाने के लिए, साथ ही साथ जो कंजर्वेशन एफर्ट चल रहे हैं स्लॉथ बियर के लिए उसको मजबूत करने के लिए। इसके अलावा ये यूनिक बियर स्पीसीज है जो कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाई जाती है। और जो अगर इस डे की अगर हम बात करें तो ये डे प्रपोज किया गया था वाइल्ड लाइफ एसओएस इंडिया के द्वारा। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पिछले दो दशकों से स्लॉथ बियर के प्रोटेक्शन के लिए काम कर रही है। ये 1995 में इसका गठन किया गया था। तो ये प्रपोज किया गया था वाइल्ड लाइफ एसओएस इंडिया, साथ ही साथ आईयूसीएन स्पेशल सर्विस कमीशन के द्वारा। और उस प्रपोजल के दौरान जो स्लॉथ बियर एक्सपर्ट्स थे उन्होंने इस डे को ऑब्जर्व करने के लिए डिक्लेयर किया। अगर हम बात कर लें स्लॉथ बियर की, तो ये स्लॉथ बियर है जो एट बियर स्पीसीज पाई जाती हैं अक्रॉस द ग्लोब, उसमें से एक है। इसके अलावा ये इसका जो प्राइमरली ये इनकी जो डाइट है वह टर्माइट्स को खाते हैं, आंट्स को खाते हैं। इसके अलावा ये स्लॉथ बियर जो होते हैं वह शहद, हनी के काफ़ी शौकीन होते हैं, इसके कारण से इनको हनी बियर के नाम से भी बुलाया जाता है। और इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि स्लॉथ बियर जो होते हैं वे हाइबरनेशन पर नहीं जाते। इसके अलावा इनका जो नेचर होता है काफ़ी आक्रामक होता है। इसके अलावा ये जो लीस्ट रिसर्चर बियर स्पीसीज हैं जिन पर अभी काफ़ी ज़्यादा रिसर्च नहीं किया जा सका है। इसके अलावा इनके हैबिटेट की अगर हम बात कर लें तो जो स्लॉथ बियर हैं ओनली जो फाउंड होते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, नेपाल एंड जो सब स्पीसीज इन ये श्रीलंका में भी सब स्पीसीज इसकी देखने को मिलती है। जो 90 percent of the global sloth bear population की अगर बात कर लें तो ये इंडिया में पाई जाती है। और इनके अगर कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनको वल्नरेबल स्टेटस दिया गया है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस के तहत इनको शेड्यूल वन में रखा गया है, जिसके अंतर्गत छः शेड्यूल हैं, जिसमें से इनको शेड्यूल वन में प्रोटेक्शन दिया गया है। साथ ही साथ अगर हम साइट्स की लिस्ट की बात करें तो जिसमें तीन अपेंडिक्स होती हैं, उसमें अपेंडिक्स वन में इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया गया है। अगर हम इनके खतरे की बात करें तो जो एक एथनिक ग्रुप है, एक जनजातीय ग्रुप है कलंदर्स, इनके द्वारा इन स्लॉथ बियर्स को पकड़कर उनसे डांस कराया जाता है और एक करतब दिखाया जाता है और एक उनको आजीविका के साधन के रूप में यूज किया जाता है। तो इनके लिए ये एक थ्रेट है। साथ ही साथ जो सेवरल रिपोर्ट्स की अगर बात कर लें तो इनकी जो पॉपुलेशन है ड्रॉप हो चुकी है 40 से 50 परसेंट तक इन लास्ट थ्री डिकेड्स, जिसका कारण है इनके हैबिटेट का लॉस होना, साथ ही साथ जो हैबिटेट का फ्रेगमेंटेड होना और इनका जो पोचिंग और जो ह्यूमन बियर कॉन्फ्लिक्ट का जो खतरा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। इसके कारण से ये इनकी जो पॉपुलेशन लगातार डिक्रीज हुई है। तो इसमें स्लॉथ बियर के बारे में, ये स्लॉथ बियर है, इसके आईयूसीएन स्टेटस की हम बात कर चुके हैं, साइट्स की बात कर चुके हैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत इसको शेड्यूल वन में संरक्षण प्रदान किया गया है, तो इसकी भी हम इसमें बात कर चुके हैं। ये था क्वेश्चन स्लॉथ बियर से संबंधित। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Next question just energy transition partnership से संबंधित है, जिसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। Just energy transition partnership, first statement में कहा गया है कि जो जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप है एक एग्रीमेंट है between the government of South Africa, United States, United Kingdom, France, Germany and European Union के बीच में। इसके अलावा ये हेल्प करने का प्रयास करता है जो लार्ज डेवलपिंग इकोनॉमीज हैं कि वह जो उनके कोल है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए जो कोल का यूज करते हैं उससे वह मूव करें और साथ ही साथ क्लीन एनर्जी के रूप में वह ट्रांसफ़र हो, जो पेरिस क्लाइमेट गोल्स हैं उनको अचीव कर सकें, जिसके द्वारा वह पेरिस क्लाइमेट गोल्स को वह अचीव उनके द्वारा किया जा सके। थर्ड स्टेटमेंट में कहा गया है कि 8.5 बिलियन मल्टीनेशनल वेंचर्स फंड बनाया गया है, जिसका उद्देश्य है कि जो कोल फायर्ड जो पावर जनरेशन है उसको फेज आउट किया जाए, साथ ही साथ जो इंसेंटिवाइज किया जाए कि क्लीन एनर्जी इन्वेस्टमेंट को किस तरीके से बढ़ाया जाए। तो ये वेंचर फंड ये फेज आउट करेगा कोल फायर्ड पावर जनरेशन को और इंसेंटिवाइज करेगा क्लीन एनर्जी इन्वेस्टमेंट को। तो इसमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। तो ये जो एग्रीमेंट है government of South Africa, United States, United Kingdom, France, Germany and European Union के द्वारा इसको स्टैब्लिश किया गया है इस एग्रीमेंट को। साथ ही साथ ये हेल्प करता है डेवलपिंग इकोनॉमीज की कि वह जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए वह कोल को प्रोड्यूस करते हैं उसकी जगह क्लीन एनर्जी की तरफ बढ़ें, जिससे वह पेरिस क्लाइमेट गोल्स को अचीव कर सकें। इसके अलावा इसमें जो वेंचर कैपिटल फंड बनाया गया है वो 8.5 बिलियन डॉलर का है, जो कि असिस्ट करेगा कि वह क्लीन एनर्जी इन्वेस्टमेंट के रूप में इन डेवलपिंग कंट्री को दिया जा सके। तो इसके लिए तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा D all of the above.
अगर हम इसके सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें जो हर एक पार्टनर है वह अपने सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की स्थिति के अनुसार इसमें जुड़ सकता है और अपनी अकॉर्डिंगली ही वह इसमें इनिशिएटिव ले सकता है। उस पर कोई एक स्टैंडर्ड सॉल्यूशन उस पर फोर्स नहीं किया जाएगा। इसके अलावा इसके जो जो एग्रीमेंट हुआ था ये कोप 26 में हुआ था, जो कि ग्लासगो में संपन्न की गई थी। जो ये हुआ था फ्रांस, जर्मनी, यूके, यूएस और साथ ही साथ यूरोपियन यूनियन और इसके अलावा साउथ अफ्रीका भी इसमें शामिल हो गया। इसमें जो साउथ अफ्रीका भी इसमें शामिल हुआ तो इस पार्टनरशिप के अंतर्गत उसमें स्पेशल इसमें फोकस किया जाएगा जस्ट एंड ट्रांजिशन पे, जिसमें जो फंड करेगा साउथ अफ्रीका के डीकार्बनाइजेशन के लिए, जो उसमें रिप्लेस करेगा जो कोल का यूज कर रहे हैं वह क्लीन एनर्जी से। इसके अलावा जो एग्रीमेंट है ये रिकॉग्नाइज करता है कि जो कोल का जो जिससे डिपार्चर करना है, कोल के जो प्रोडक्शन को छोड़ना है, तो वह एकदम से नहीं हो जाएगा, ओवरनाइटली नहीं हो जाएगा, उसके लिए धीरे धीरे इनिशिएटिव लेने होंगे। इसके अलावा इस पार्टनरशिप का जो कोर है वह असिस्ट करना ग्रीन ट्रांजिशन को फ्रॉम द जो डेवलप कंट्री है उनसे फंड और जो मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन है उससे फंड जो डेवलपिंग नेशंस को प्रोवाइड कराना, जिससे कि वह एक ग्रीन ट्रांजिशन की ओर बढ़ सके। इसके अलावा जो क्लाइमेट डील इसमें ऑफर की गई है इंडिया के लिए बाय द जी सेवन के द्वारा, इसमें यूएस और जर्मनी ने प्रपोज किया है जी सेवन पार्टनरशिप से कि इंडिया को सपोर्ट करें फंड के लिए कि वह जो एनर्जी मिक्स फॉसिल फ्यूल से कार्बन न्यूट्रल सोर्स की तरफ मूव कर सके। इसके अलावा जो ये डील है अनाउंस की जाएगी इस मंथ में जो सबमिट होनी है जी सेवन की सॉल्स एल्मो जर्मनी में, सॉरी स्लॉस एल्मो जर्मनी में जो अभी इस बार जी सेवन की सबमिट होनी है उसमें ये इसको रखा जाएगा टेबल पे। इसके अलावा जो स्पेशल इनिशिएटिव है उसमें इस साल की जो जी सेवन की सबमिट है उसमें इंडिया को स्पेशल इनवाइटी के रूप में में बुलाया गया है। साथ ही साथ इंडोनेशिया, साउथ अफ्रीका, सेनेगल और अर्जेंटीना को भी स्पेशल इनवाइटी के रूप में आमंत्रित किया गया है। और अगर ये डील संपन्न होती है तो इंडिया को इसमें जो number of coal burning power plant हैं उनको कम करना होगा, साथ ही साथ जो कोलर कोल माइंस हैं उसको ग्रेजुअली उसको बंद करना होगा, उसको क्लोज करना होगा। तो ये हमने बात की जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप के बारे में। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन एक रिपोर्ट से संबंधित है, logistic ease across different states यानी कि लीड्स सर्वे रिपोर्ट। इसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो लीड्स है एक इंडिजिनियस डेटा ड्रिवन इंडेक्स है जो कि असिस्ट करता है लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर को केवल इन 36 स्टेट्स और यूटीज में। सेकेंड स्टेटमेंट में कहा गया है कि इसको फर्स्ट 2018 में लॉन्च किया गया था। थर्ड स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो लीड्स 2022 है एडॉप्ट की एडॉप्ट करती है क्लासिफिकेशन बेस्ड रैंकिंग सिस्टम को, जबकि प्रीवियसली वह उसके द्वारा जो वर्जन था उसके द्वारा जो सिस्टम बेस्ड था वह था grading system for all states. तो इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट में बात की गई है कि ये लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ सर्विस और ह्यूमन रिसोर्स के लिए भी ये असेस करता है इन 36 स्टेट्स एंड यूटीज में, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। सेकंड में ये बात की गई है कि इसको फर्स्ट लॉन्च किया गया था 2018 में, तो ये करेक्ट है। इसके अलावा जो थर्ड स्टेटमेंट में जो बात की गई है कि इसने एडॉप्ट किया है इस रिपोर्ट में, लीड्स जो 2022 रिपोर्ट जो रिलीज हुई है उसने एडॉप्ट किया है क्लासिफिकेशन बेस्ड रैंकिंग सिस्टम को, जबकि प्रीवियसली क्या था उसका ग्रेडिंग सिस्टम था। तो पहले सिस्टम था रैंकिंग बेस्ड और इस बार उनने जो सिस्टम अडॉप्ट किया है वह ग्रेडिंग सिस्टम किया है, जिसमें तीन ग्रेड में उनको डिवाइड किया गया है, तो ये भी इसका रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। इसलिए जो इसका आंसर होगा वह बी टू ओनली। चलिए जान लेते हैं इसके बारे में। लॉजिस्टिक्स की अगर हम बात कर लें तो ये एक प्रोसेस होती है जिसके अंतर्गत एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन किया जा सके गुड्स का, साथ ही साथ उसको स्टोर किया जा सके जो उसका पॉइंट ऑफ ओरिजिन है और जो उसका पॉइंट ऑफ कंजप्शन है उनके बीच में। अगर हम बात करें इंडिया के लॉजिस्टिक सेक्टर के बारे में तो ये इंडिया की जीडीपी में 14.4% कंट्रीब्यूट करता है। अगर हम बात करें लीड्स रिपोर्ट की, तो लीड्स जो रिपोर्ट है इंडिजीनियस डेटा ड्रिवन इंडेक्स है, जो कि असेस करता है लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर, सर्विसेज और human resource across all the 36 states and UTs में। इसका जो महत्वपूर्ण जो टूल है वह ये प्रयास करता है कि इस लॉजिस्टिक सेक्टर की एफिशिएंसी को बढ़ाया जाए, साथ ही साथ ये जिसके जो टारगेट्स हैं उसको अचीव किया जाए और जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है उसको कम किया जा सके compare to the global benchmark. इसको फर्स्ट टाइम इसको लॉन्च किया गया था 2018 में। अगर हम की हाईलाइट्स की बात करें लीड्स 2022 की, तो इसने क्लासिफिकेशन बेस्ड ग्रेडिंग सिस्टम को अपनाया है। जो प्रीवियस था वह इसका रैंकिंग सिस्टम था, जिसके अंतर्गत जो तीन क्लासिफिकेशन इसके किए गए हैं, जो एक तो अचीवर्स, दूसरा fast movers and third aspirers. अगर कोई भी स्टेट्स और यूटी अचीव कर लेते हैं 90% और मोर परसेंटेज, तो वह अचीवर्स में आ जाएगा। और फास्ट मूवर्स की अगर हम बात कर लें तो 80 से 90% अचीव कर लेता है स्कोर तो, और एस्पायरर अगर बिलो है 80% से तो वह अभी एस्पायरर कैटेगरी में रहेगा। अगर सिग्निफिकेंस की बात कर लें तो ये इंडिकेटर है लॉजिस्टिक सेक्टर्स की इफिशियंसीज को फाइंड आउट करने के लिए, साथ ही साथ ये जो नेसेसरी स्टेप ली जानी चाहिए कि ट्रेड को बढ़ाना, कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ाना, साथ ही साथ इकोनॉमिक ग्रोथ में पार्टिसिपेट करने के लिए लॉजिस्टिक्स सेक्टर्स में क्या रिलेटेड चैलेंजेस हैं, क्या उसके अंतर्गत बोटल नेक्स हैं, तो उनको बताने का काम करता है और उसको गाइड करता है कि इसको किस तरीके से दूर किया जाना चाहिए। अगर हम इसकी बात करें तो इसमें जो कैटेगरी, तीन कैटेगरी में उसको डिवाइड किया गया है, अचीवर्स, फास्ट मूवर्स और एस्पायरर्स। अगर लैंडलॉक स्टेट्स की बात करें तो हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और ये कुछ स्टेट्स इसमें शामिल हैं। फास्ट मूवर्स में मध्य प्रदेश और राजस्थान शामिल हैं। एस्पायरर्स में जो अभी सबसे कम वह हैं वह हैं बिहार, छत्तीसगढ़ और झारखंड। कोस्टल अगर स्टेट्स की बात कर लें तो उनमें आंध्र प्रदेश और गुजरात सबसे टॉप पर हैं। इसके अलावा केरला जो कि फास्ट मूवर्स में है और जो गोवा और वेस्ट बंगाल हैं वह भी एस्पायरर कैटेगरी में है। ये इंपॉर्टेंट हो सकता है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए। जो कि अचीवर्स कैटेगरी में है वह आसाम है। इसके अलावा जो फास्ट मूवर्स में है वह सिक्किम और त्रिपुरा है। तो अचीवर्स से आप याद रख सकते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स का, ए से अचीवर्स एंड ए से आसाम। इसके अलावा यूटीज़ की अगर हम बात कर लें तो चंडीगढ़ और दिल्ली हैं वह अचीवर्स कैटेगरी में हैं। और अगर हम इसमें लैंडलॉक स्टेट्स में अगर इंपॉर्टेंट जो स्टेट्स हैं उसकी अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश जो है ना वह अचीवर्स स्टेट में है। साथ ही साथ जो फास्ट मूवर्स की अगर कैटेगरी में देखा जाए तो मध्य प्रदेश और राजस्थान इसमें शामिल हैं। और अगर बिहार की अगर हम बात कर लें तो वह एस्पायरर स्टेट्स में शामिल है। तो ये था क्वेश्चन हमारा लीड्स रिपोर्ट से संबंधित। चलिए इस इसी तरीके के सेशन हम आपके बीच में लाते रहेंगे। Please stay tune and subscribe the Unlock GS Academy. Thank you.